नमस्कार, इस वक्त आप देख रहे हैं JJN News और मैं हूं आपके साथ पल्लवी। सरोवर नगरी नैनीताल से 15 किलोमीटर दूर बाबा नीम करौली कैंची धाम में लगातार भक्तों की संख्या बढ़ रही है। बता दें, देश विदेश से भक्त, राजनेता, क्रिकेटर आकर नीम करौली बाबा के दर्शन कर रहे हैं और मंदिर में हजारों भक्त बाबा के दर्शन करने पहुंच रहे हैं। तो वहीं गोवा के भाजपा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने भी अपनी पत्नी सुलक्षण सावंत बच्चों के साथ नीम करौली बाबा के दर्शन किए। इस दौरान विधायक सरिता आर्या, भाजपा कार्यकर्ताओं सहित मंदिर प्रबंधक प्रदीप शाह भयू ने फूल माला से स्वागत किया, जिसके बाद उन्होंने मंदिर दर्शन कर हनुमान चालीसा का पाठ किया और बाबा की शिला में फूल माला चलाए। साथ ही पूजा अर्चना कर देश की सुख शांति की प्रार्थना की। मंदिर समिति पदाधिकारियों से वार्ता कर मंदिर की दिनचर्या पूछी। तो वहीं इस दौरान मुख्यमंत्री गोवा प्रमोद सावंत ने कहा कि वो पहली बार नीम करौली बाबा के दर्शन करने पहुंचे हैं। यहां आकर बाबा के दर्शन कर शांति मिली। कहा, बाबा की महिमा से आज हर दिन हजारों लोग बाबा के दर्शनों के लिए यहां आ रहे हैं। ये बाबा का ही चमत्कार है। हो क्यों भी ना, जो दूर से ही मंदिर के दृश्य को देखता है और महाराज की मूर्ति को निहारता है, मन दर्शन करने के लिए आतुर हो जाता है। बहरहाल उन्होंने कहा, मेरा परिवार सौभाग्यशाली है जो नीम करौली बाबा के दर्शन करने का उन्हें मौका मिला है।
बाबा नीम करोली का दर्शन करने के लिए मैं यहाँ पे खुद करके आया था। मैं इस नवरात्र के पावन उत्सव पर नवरात्रि की सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और कैंची धाम मंदिर एक पवित्र धाम है। यहाँ पे आके मैंने गोवा वासियों, गोवा के लोगों के लिए मैंने एक उत्कर्ष और आरोग्य सभी लोगों के लिए मांगा। मैं इस अवसर पर फिर एक बार नवरात्रि की शुभकामनाएं देता हूं और हमारे उत्तराखंड की सरकार और उत्तराखंड की चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी जी को भी बहुत बहुत बधाई देता हूं कि कैंची धाम जैसे इस पवित्र धाम, एक स्वच्छ और सुंदर परिसर यहाँ पे इस मेंटेन किया है सरकार और यहाँ की जो समिति है इन्होंने। और डे बाय डे यहाँ के लोग, बहुत सारे लोग बाबा नीम करोली के दर्शन के लिए यहाँ पे आते हैं। तो फिर कैंची धाम दिन पर दिन बहुत ही प्रसिद्ध हो रहा है। फिर से एक बार मैं भाग्यवान हूँ, मुझे यहाँ आने का योग मिला और बाबा का दर्शन मिला।
सर, उत्तराखंड भी पर्यटन प्रदेश है और गोवा भी पर्यटन प्रदेश है, आपस में कुछ तालमेल पर्यटन बढ़ेगा इन चीज़ों से?
यह उत्तराखंड और गोवा के हमेशा के लिए दोनों पर्यटन प्रदेश रहे हैं और उत्तराखंड से गोवा के लिए कनेक्टिविटी भी, एयर कनेक्टिविटी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। मैं गोवा की तरफ उत्तराखंड भी टूरिज्म में बहुत ही टूरिज्म यहाँ पे ज़्यादा ही बहुत ही बढ़ रहा है। मैं इसलिए हमारे पुष्कर सिंह धामी जी को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ।
सर, हरियाणा में आज भाजपा की जीत हुई है बम्पर, क्या कहना है आपको? कुछ बधाई दें।
हरियाणा की जीत के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
तो वहीं दूसरी ओर सरोवर नगरी नैनीताल डीएसबी कॉलेज के संभावित प्रत्याशी छात्र संघ चुनाव की डेट को लेकर यहां कुमाऊं विश्वविद्यालय कुलपति के कार्यालय के समीप भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं, जिस पर आज डीएसबी कॉलेज के संभावित प्रत्याशी विश्वविद्यालय प्रतिनिधि आशीष कबड़वाल समेत 3 छात्र नेताओं की हालत बिगड़ने से अस्पताल में उन्हें दाखिल किया गया है। बता दें, यहां कॉलेज के चुनाव में भागीदारी करने वाले प्रत्याशियों के साथ और अपने समर्थकों के साथ भूख हड़ताल शुरू कर दी है। साथ ही कुलपति को चेताया, जब तक चुनाव की डेट डिक्लेयर नहीं होती जब तक वो भूख हड़ताल में बैठे रहेंगे। ऐसे में आज जब भूख हड़ताल पर बैठे छात्र नेताओं का डॉक्टर द्वारा प्रशिक्षण कराया गया तो कमजोरी महसूस होने के साथ ही बेहोशी छाने लग गई और तुरंत आनन फानन में छात्र नेताओं को अस्पताल में भर्ती कराया गया। तो वहीं अस्पताल भर्ती कराने के दौरान संभावित छात्र नेता आशीष कबड़वाल ने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
धरना प्रदर्शन में बैठे हुए थे। 4 दिन से धरना प्रदर्शन में हो गया था और 3 दिन हमें भूख हड़ताल में हो गया था। तो साथियों, आज सुबह जब मेडिकल हुआ तो मेरी शुगर कम हो गई थी बहुत ज़्यादा, मतलब 60 तक मेरी शुगर आ गई थी। तो हमें बहुत दबाव आया कि आप उठ जाइए, उठ जाइए। मैं तब भी नहीं उठा। तो 1 बजे के टाइम पे मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरे को गाड़ी में बैठा के बीडी पांडे हॉस्पिटल लेके आए, तो मैं वहाँ पे बेहोश हो गया। तो अभी मेरा साथियों यहाँ पे इलाज चल रहा है। तो मैं साथियों को बताना चाहता हूँ कि जो हमारी ये धरना प्रदर्शन चल रहा है, जो हमारी भूख हड़ताल चल रही है, ये हमारी चलते रहेगी, ये नहीं रुकेगी जब तक कि हमारे छात्र संघ की चुनाव की डेट नहीं आ जाती है। तो हमारे वहाँ कितने भी प्रत्याशी जो चुनाव लड़ रहे हैं वो वहाँ हमारा धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, भूख हड़ताल में बैठे हैं। शासन का कोई जवाब नहीं आया है, सरकार का कोई जवाब नहीं आया है। पता नहीं सरकार क्यों चुप बैठी है, वो जवाब देना क्यों नहीं चाहती। ये जवाब है सरकार को। मैं सवाल पूछना चाहता हूँ सरकार को कि आप जवाब दीजिए हमें। मैं आपको बताना चाहूँ, एक एम्बुलेंस तक वहाँ पर नहीं थी हमें ले जाने के लिए, हम अपनी खुद प्राइवेट गाड़ी में आए, तो हमारे साथ ऐसा किया गया। ये सरकार पता नहीं हमारे साथ ऐसा क्यों कर रही है, जो आज तक हमारे ऐसे यूनिवर्सिटी में नहीं हो कि 4 दिन का धरना हमने दिया। साथियों, तो आपने देखना है, हमारा साथ देना है। मैं पुनः जब यहाँ से ठीक होकर जाऊँगा, मैं दोबारा यूनिवर्सिटी जाऊँगा, तो मैं विश्वविद्यालय जाऊँगा और दोबारा अपने साथियों का साथ दूंगा। धन्यवाद।
तो एक खास रिपोर्ट तैयार की थी आपके लिए हमारे संवाददाता ललित जोशी ने। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरें देखने के लिए देखते रहिए JJN News. धन्यवाद।